दोस्तो स्वागत है आप सबका एक बरफिर सेल डिप्लोमा होल्डर्स पर आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं BCIL यानी Broadcast Engineering Consultant India Limited की तरफ से डिप्लोमा और VB Tech वालों के लिए वेकेंसी आई हुई है यहाँ पर Civil Engineer Sales बल रहेंगे आपकी डायरेक्ट भरती रहेगी All Our India की Candidate यहाँ पर अपलाई कर पाएंगे और क्या बताये गया है इनके Official Notice में उसमें आगे जाने से पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि रेगुलर फोर्म में आपको जो आप सब्डेट मिलते रहें इसके साथ ही आप टेलिग्राम चैनल और वाक्टसब ग्रूप को भी जोईन कर लीजिए लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा हम हैं के Official Notice पर Notice आपका Broadcast Engineering Consultant India Limited की तरफ से 29 नॉमबर को निकाला गया है यहाँ पर आप लोग Advertisement नंबर देख सकते हैं यह आपकी एक मिनिरतन कंपनी है Ministry of Information and Broadcasting के एंडर में आती है फिल हाल इनकी तरफ से NWDA पटना बिहार ओफिस के लिए वेकेंसी निकाली गई है जहाँ पर Diploma और B.B.Tech वाले Apply कर सकते हैं सबसे पहले बात कर लेते हैं आपकी Name of Post के बारे में तो Post यहाँ पर आपकी रहने वाली है GIS Expert के लिए Elisability Criteria में आपको बताया है अगर आपने B.B.Tech या फिर Diploma किया है Civil Engineering में आप यहाँ पर Elisable रहेंगे और इसके साथ यहाँ पर आपको GIS Software और AutoCate की जानकारी होनी चाहिए तो जिन भी दोस्तों ने हमारे B.B.Tech या फिर Diploma किया है Civil Engineering में और आपको GIS, AutoCate, MS Office और MSXL की जानकारी है आप लोग यहाँ पर Apply कर पाएंगे Salary यहाँ पर आपको लगभग 24,000 रुपे प्रतिमन्थ मिल जाएगी बात करें आपके Apply Process के बारे में तो Apply Process यहाँ पर आपका Online रखा गया है Form Online होने यहाँ पर आपके सुरू हो चुके है और Last Date यहाँ पर आपकी 14 December रहेगी Total 7 Step में यहाँ पर आपका Application Form Complete होने वाला है अब बात कर लेते हैं आपकी Application Fee के बारे में अगर आप General, OVC, Female या फिर Ex-Service Man के टिगरी में आते हैं तो Application Fee यहाँ पर आपको 880 रुपे देनी है अगर आप SCST, EWS या फिर PH के टिगरी में आते हैं तो Application Fee यहाँ पर आपको 530 रुपे देनी है जो Basically यहाँ पर आपकी Contract Base पर रहने वाली है इन इसलिए Appointment यहाँ पर आपकी 1 साल के लिए रहेगी बाकी से आपकी Performance और Requirement के हिसाब से आगे Extend किया जाएगा Apply Link आपको वीडियो के Description में मिल जाएगा आप वहाँ से इसलिए अपना Form apply कर पाएगे बात करें आपके Selection Process के बारे में तो जैसी भी जानकरी आप लोग यहाँ पर अपने Application Form में प्रोवाइट करेंगे उसके हिसाब से ही Shortlist करके यहाँ पर आपको Skill Test या फिर Interview के लिए बुलाए जाएगा जो भी दोस हमारे इनके Elisability क्राइकरिया को पूरा करते हैं आप इसके लिए Interested होते हैं, Elisable होते हैं आप यहाँ पर apply कर सकते हैं अभी के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए Thank you, सुक्रिया